Postal 360 में आपका स्वागत है। आज हम लोग सीखेंगे कि आप अपने Darpan mobile app से pli rpli कैसे डिपॉजिट करेंगे। तो चलिए आज के वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं। उसके लिए हम फोर्थ वाला आइकन में नीचे क्लिक करेंगे दर्पण इंश्योरेंस में। उसके बाद यहाँ पे प्रीमियम कलेक्शन में क्लिक करेंगे। यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, collection, print duplicate receipt, renewal premium, आपका इनिशियल प्रीमियम भी यहाँ से डिपॉजिट कर सकते हैं। तो हम लोग कलेक्शन, उसके बाद रिन्यूअल प्रीमियम में यहाँ क्लिक करेंगे। रिन्यूअल प्रीमियम में क्लिक करने के बाद यहाँ पे पॉलिसी नंबर एंटर करेंगे। उसके बाद सर्च प्रेस करेंगे। तो यहाँ पे पॉलिसी नंबर अभी एंटर करेंगे अकाउंट होल्डर यानी इंश्योरेंस होल्डर का, तो आर जे एच जो भी इसका पॉलिसी नंबर है वो हम लोग यहाँ पे एंटर करेंगे, one four double one two five. तो अभी यहाँ पे पॉलिसी नंबर एंटर करने के बाद पॉलिसी नंबर एंटर करने के बाद यहाँ पे हम लोग डन करेंगे, फिर सर्च प्रेस करेंगे। यहाँ पे सर्च जैसे ही प्रेस करेंगे यहाँ पे जो है इंश्योरेंस होल्डर का सारा डिटेल यहाँ पे आ जाएगा, उसका नाम आ जाएगा। उसके बाद प्रीमियम ड्यू अमाउंट, कितना प्रीमियम ड्यू है वो आ गया। उसके बाद from date to to date, कौन से किस महीने से किस महीने तक यहाँ पे ड्यू है वो आ गया, और फ्रीक्वेंसी आ गया मंथली। तो अभी दो महीने का डिपॉजिट करना है, नौ से दस यानी दो महीने। तो यहाँ पे नंबर ऑफ इंस्टॉलमेंट में दो लिखेंगे, दो महीने का डिपॉजिट कर रहे हैं इसलिए दो। उसके बाद कैलकुलेट में क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि उसके बाद सारा डिटेल आ गया, प्रीमियम का डिटेल आ गया। यहाँ पे प्रीमियम ड्यू अमाउंट 366, उसके बाद from date to to date भी आ गया, उसके बाद जीएसटी आ गया, उसके बाद जो प्रीमियम आपका इंटरेस्ट है वो भी आ गया। तो यहाँ पे टोटल अमाउंट जो है 376 आ गया। उसके बाद हम क्लिक करने के बाद यहाँ पे टोटल अमाउंट पेएबल यहाँ पे कैश में है, कैश में क्लिक करेंगे। आप चाहें तो चेक डिमांड ड्राफ्ट से भी पेमेंट ले सकते हैं। तो कैश में क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं येस कर देंगे। तो यहाँ पे येस करेंगे। येस करने के बाद यहाँ पे जो है हमारा पेमेंट फाइनल हो गया, तो सक्सेसफुल हो गया पेमेंट। तो यहाँ पे हमारे एक रिसिप्ट नंबर जनरेट हो गया। तो उसके बाद यहाँ पे हम चाहें तो यहाँ पे प्रिंट कर सकते हैं या कंटिन्यू करके हम लोग आगे बढ़ सकते हैं। तो अभी जो है रिसिप्ट नंबर हम कस्टमर के अकाउंट जो इंश्योरेंस होल्डर है उसके खाते में लिख देंगे। तो यहाँ पे किस, किस महीने से किस महीने तक इंश्योरेंस ने पैसा जमा किया है यानी अकाउंट होल्डर ने, तो यहाँ पे वो लिख देंगे। तो किस महीने से किस महीने तक जमा किया वो यहाँ पे हम लोग क्लियरली मेंशन कर देंगे। सितंबर टू अक्टूबर दो महीने के यहाँ पे डिपॉजिट किया। उसके बाद यहाँ पे कितना प्रीमियम उसने डिपॉजिट किया वो भी यहाँ पे मेंशन कर देंगे, टोटल अमाउंट जो है। उसके बाद यहाँ पे आ, हमारा जो है फाइनली रिसिप्ट नंबर भी यहाँ पे लिख देंगे। उसके बाद रिसिप्ट नंबर लिखने के बाद यहाँ पे आप चाहे तो डेट स्टम्प तो आपको लगाना ही पड़ेगा। डेट स्टम्प लगाने के बाद यहाँ पे आप इनिशियल कर सकते हैं।
तो उसके बाद अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं दोबारा कि यहाँ पे पेमेंट डिटेल में यहाँ पे प्रिंटर अगर अटैच है तो प्रिंट कर सकते हैं, नहीं तो कंटिन्यू करके हम आगे बढ़ सकते हैं। तो कंटिन्यू जैसे हम लोग प्रेस करेंगे तो होम पेज में आ जाएंगे। तो अभी हम लोग बैक जाके चेक करेंगे कि हमारा जो वॉलेट बैलेंस में अमाउंट जो है ऐड हुआ कि नहीं। तो यहाँ पे बैक करेंगे, उसके बाद वॉलेट में क्लिक करेंगे, आप देख सकते हैं चौबीस हज़ार छिहत्तर हमारा जो है ओपनिंग बैलेंस था तेईस हज़ार सात सौ, तो तीन सौ छिहत्तर रुपये ऐड हो गया। तो टोटल जो अमाउंट हो गया हमारा वॉलेट में चौबीस हज़ार छिहत्तर रुपये। तो हमारा जो है ट्रांजैक्शन सक्सेसफुली हो गया। तो आज का वीडियो बस इतना ही, मिलते हैं हम लोग फिर एक नए वीडियो के साथ। तब तक चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।